हल्लो दोस्तो, स्वागत है हमारे नए वीडियो में आज की वीडियो में हम लोग एक रोमेंटिक ड्रामा मोवी को एक्सपेंड करने वाले हैं इस मोवी के कहानी में हम लोग एक ऐसे बुड़े आदमी को देखेंगे जो कि एक नंबर का ठरकी होता है क्योंकि उसकी साधी अभी तक नहीं हुई थी इसलिए वो अपने फोन में हमेसा लड़कियों को देखता रहता था और वो हमेसा ये विस्ट करता था कि कास वो फिर से जवान हो जाए एक दिन जब वो एक लड़की के साथ घबाघब कर रहा होता है तब ही वो लड़की उसे बताती है उसे एक दवा के बारे में पता है जिसे लेने से वो फिर से जवान हो सकता है अब वो आदमी उस दवा के तलास में लग जाता है और फाइनली उसे वो दवा मिल जाती है वो जैसे ही इस दवा को लेता है वो फिर से बहुत handsome और जवान हो जाता है और अपनी सारी ख्वाहिसों को पुरा करता है लेकिन इसके बाद क्या होता है यह हम आगे इस movie में देखेंगे तो चलिए इस movie को सुरू करते हैं कहाने की सुरुवात एक बड़े से सहर से होती है यहां हमें एक बढ़ा आदमी दिख लेकिन गैरी चुपके सो उसे कपला चेंज करते हुए देखता है लेकिन जल्दी उस लड़की को गैरी की हरकत का पता चल जाता है इसके बाद वो गैरी के दुकान में बहुत हंगामा करती है वो गैरी पर बहुत चिलाती है और उसे बहुत सारी गालियां देकर यहां स्च लेकिन गैरी तो खुद को बुढ़ा नहीं मानता है, इसलिए उसे ली की बाते फिजूल लगती है, रात होने पर गैरी अपने घर आता है, और वो यहाँ अपने फोन में लगा हुआ था, और अपने फेवरेट एक्ट्रेस की मोवी देख रहा था, लेकिन वो एक एडल्ट मो अगले दिन गैरी के दुकान में एक लड्का आता है, और वो डिफेरेंट डिफेरेंट बोज में अपनी फोटोज खिछाता है, इसके बाद वो गैरी की खिची हुई फोटोज देखता है, तभी उसे कुछ याद आता है, और वो कहता है, तुम तो इस सहर के सबसे लेकी बात सुनकर गैरी मान जाता है, इसके बाद वो रात होने पर नए कलब में आते हैं, और यहां आकर वो बहुत दारू पीते हैं, उसी वक्त एक लड़की आकर लेके पास में बैढ़ जाती है, और वो लड़की देखने में बहुत खुबसूरत थी, जिसका नाम सुजी गैरी उसे पुछता है, तुम्हें मेरे साथ कैसा लगा? लेकिन वो बाद में कहती है, मैंने एक दवा के बारे में सुना है, जो कि बुढ़ो को भी जवान बना देती है, और वो दवा हमारे सहर में भी अवेलिबल है, लेकिन वो कहां मिलती है, ये मुझे नहीं पता. लोगों को फोटो लेने से रुखता है क्योंकि मॉडल को इस वक्त मेकप करना था उसकी बात मानकर सारे फोटोग्राफर्स रुख जाते हैं और मेकप मैं अमीर लोगों को ही छुने देती हूं और उन लोगों के पास बहुत बड़ी गारियां होती है तुम तो काफी गरीब साथे साथ तुम बुढ़े भी हो, उसके बाद सुनकर Gary को बहुत गुस्सा आता है, और वो गुस्से में आकर उसका गला दबाने लगता है, तभी मेकप मैन यहां आ जाता है, और वो मॉडल को बचाता है, इसके बाद मॉडल का मैनेजर यहां आकर Gary को बहुत मारता है, यह ल तो यह कहता है, मुझे घोडी की तरह पावर देने वाली दवाई चाहिए, इस पर वो औरत उससे कहती है, मेरे पास ऐसा कोई भी दवा नहीं है, उसकी बातों को सुनकर गेरी उदास हो जाता है, और यहां से जाने लगता है, तभी एक औरत अंदर से निकलती है, और वो उसस ने इसका ओवर डोज लिया, तब उसकी मौत भी हो सकती है, गेरी यहां लीजा की बातों को सुनकर यह समझ जाता है, कि लीजा उसे कोई और आदमी समझ रही है, इसलिए वो चुपचाब उसकी सारी बातों को सुन रहा था, लेकिन वो इस दवाई को चाहता था, इसलिए वो अपने घर में बिस्तर में लेटा हुआ था, तब उसे सुजी की बाते याद आती है, इसके बाद वो उस दवा को पानी में घोलता है, और फिर पूरा का पूरा ग्लास जल्दी से पी जाता है, इस दवा को लेने के बाद गैरी सो जाता है, अगले दिन सुबा उटकर ग जाता है, इसके बाद वो दर्वाजे पर जाकर जैसे ही खोलता है, वो अपने सामने ली को देखता है, ले उसे पूछता है तुम कौन हो, और वो मेरा फोटोग्राफर दोस्त कहां है, जवान गैरी उसे बताता है, मैं तुम्हारे दोस्त का रिस्तदार हूँ, और तुम्ह क्लिक करने की जाज़त दे देती है, इस नई मोडल का नाम मैरी था, वो गैरी की जवानी देकर उससे बहुत इंप्रेस हो जाती है, इसके बाद वो गैरी को अपने घर बुलाती है, धीरे धीरे करके अब गैरी की जिंदगी बहुत बदल चुकी थी, और अब वो किसी भी इसके बाद गैरी उसके पास आता है, यहां आकर वो उससे बाते करता है, वो उसे अपना नाम बताता है, इसके बाद वो उसका नाम पुछता है, और इस लड़की का नाम नतासा था, वो अभी गैरी को देखकर उसकी तरह फट्रेक्ट होने लगती है, और गैरी को भी वो लीजा से मिलना चाहता है, दुकान में बैठी लड़की से बाते करती हुए जैसे ही गैरी के नजरेक बॉक्स पर पड़ती है, वो उसे उठा लेता है, तभी लीजा यहां आती है, और वो उसे समझाती है, इसमें कोई दवा नहीं है, लेकिन गैरी उसके कोई भी बात नहीं स है, अगले दिन जब गैरी किनेंद खुलती है, तब वो देखता है वो फिर से जवान हो चुका है, इसके बाद वो जल्दी से तयार होकर नतासा के घर आता है, यहां यह लोग दिन भर बहुत इंजोय करती है, अगले दिन जब गैरी किनेंद खुलती है, तब उसे बहुत और उसे सरदर्द होता है और आपने बैटसे उटता है और अपना सर पकड़ कर वो नतासा को ढूंबने लगता है जब वो नतासा को ढूंडते हुए बाथरूम की तरफ जाता है तब उससे पूछता है तुम कौन हो तब वो उरत बताती है मैं नतासा हूँ ये सुनकर गैरी बहुत हैरान होटी है मुवी के लास्ट में हमें यह दिखाया जाता है ये दोनों लोग यहीपर तरलिया था लेज़े ने से मर जाती है और अभर ऑपी खत्म हो जाती है, अगर आपको यह मुवी अच्छी लगी हो तो हमारे ने तूम